Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम करेंगे हमारी Know Your District series का MCQ सीरीज का Part 2। पहले कल हम लोगों ने, अ, इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस देखे। इस पूरी सीरीज पे मैंने आप लोगों को 20 लेक्चर्स दिए हैं जिसमें हर एक डिस्ट्रिक्ट को हम लोगों ने कवर करा है। आप लोगों के जितने भी एग्जाम के सिलेबस है जिसमें जे एंड के की History, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और साथ ही साथ जो Tourist Destination आप लोगों को देखने को मिला वो सारा का सारा पेपर यानी कि 4 से 5 क्वेश्चन हर एक पेपर में, हर एक शिफ्ट में इस शिफ्ट, इस सीरीज से निकल रहे हैं। ये हम लोगों ने देखा भी है, बहुत सारे एग्जाम्स हुए हैं जो आपके एग्जाम इस महीने हैं, यानी कि जूनियर असिस्टेंट का हो गया, फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का हो गया। आप लोगों के लिए ये स्पेशल सीरीज मैं लेके आया हूँ। मेरे एंड में कोशिश रहेगी कि मैं पूरे के पूरे लेक्चर्स को आपको मिक्स्ड वे में सारा यहाँ पे MCQs की फॉर्म में करवा दूं ताकि आप लोगों का रिवाइज भी होता रहे। और जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोगों के प्यार की वजह से आज हम लोग 175 के सब्सक्राइबर्स क्रॉस कर चुके हैं। साथ ही साथ जो JKPSI की क्लासेस हैं वो हम लोगों की स्टार्ट हो चुकी हैं। ऐप पे आप लोगों को सारी क्लासेस मिल रही हैं, साथ ही साथ सारी क्लासेस आपको यूट्यूब पे भी मिल रही है। जैसे जैसे हमारा सिलेबस होता रहेगा आपको टेस्ट हमारी ऐप पे दिखना शुरू हो जाएंगे। TRIPLE S ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। इसके साथ साथ आप लोगों को जाना है यहाँ पे स्टोर पे, आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं 50% डिस्काउंट। ये 50% डिस्काउंट सिर्फ आपका 9 जनवरी तक है क्योंकि तब TRIPLE S की थर्ड एनिवर्सरी है। 3 साल हो जाएंगे हमें यहाँ पे काम करते हुए। आपको इस तरीके से जैसे आपका सिलेबस है वैसे ही यहाँ पे कंटेंट में जाना है, आपको सारा सिलेबस की फॉर्म में लेक्चर्स अपलोडेड देखना मिल जाएगा। और दूसरी चीज यहाँ पे आपको बता दूं, जो हम लोग तैयारी जिस तरीके से करते आ रहे थे, ओलिव बोर्ड पे भी अब आप लोगों को सारे नोट्स मिल जाएंगे। वहां पे आप लोग जा सकते हैं, ओलिव बोर्ड के आपको डाउनलोड करके आपको वहां पे सारे नोट्स जो डिटेल नोट्स हैं वो मिल जाएंगे। उसके अलावा मॉक टेस्ट और सेक्शनल टेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, तो हमारे एंड से ये सारी चीजें आप लोगों के सामने हैं। आप लोग बस तैयारी करते चलें। बेशक टाइम JKSSB ने कम दिया है, लेकिन हम लोग यहाँ पे कोशिश करेंगे सारी चीजें एक प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से हो जाए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज को। वीडियो को लाइक कर दो अगर आप पहली बार हो इस चैनल पे देख रहे हो इस वीडियो को। तो सबसे पहले क्वेश्चन यहाँ पे जो होमवर्क था आप लोगों का, मैंने आप लोगों को कल एक होमवर्क दिया था कि लास्ट मुस्लिम रूलर कौन थे राजौरी के। तो इसका आंसर मैं आपको बता दूं, इनका आंसर है राजा रहीमुल्ला खान। ठीक है, ये आपका होमवर्क था। मैक्सिमम बच्चों ने कल ही सही आंसर दे दिया था क्लास के दौरान ही। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के ऊपर। आज के क्वेश्चंस काफी अच्छे होंगे, तो थोड़ा सा इसको पहले ध्यान से पढ़ना फिर इसको आंसर करना। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, किसने विजिट करा था राजौरी को विद सुल्तान मसूद? सुल्तान मसूद बेसिकली कौन है? ये सुल्तान महमूद, महमूद के बेटे थे। 1036 एडी। अब यहाँ पे देखो, जरूरी नहीं है ये क्वेश्चन मैं आपके सामने इस तरीके से लेके आ रहा हूँ तो आपको बस यही चीज याद रखनी है, आपको ये डेट भी याद रखनी है साथ साथ में। ठीक है, तो इसका आंसर बताओ कौन थे? श्रीवार थे, अलबरूनी, अलेक्जेंडर या पी एफ ई एग्रीगेटर? तो इसका नाम बताइए कौन थे। अब ये बताइए जल्दी से। तो ये विजिट करा था अलबरूनी ने।
बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये जो इन्होंने अपनी बुक लिखी थी उसमें राजौरी का नाम क्या मेंशन किया था, ये आप लोगों से अब एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे पूछता हूँ। इन्होंने राजौरी का नाम क्या लिखा था? तो इन्होंने राजौरी का नाम लिखा था राजा वारी। तो देखो राजावारी, राजौरी, राजौरी बहुत फेमस है नाम की वजह से ही, खास तौर पे राजौरी का नाम रामपुर चेंज किया गया, बहुत बारी नाम चेंज किए गए हैं, लेकिन राजौरी को ही क्या कहा जाता है? राजौरी को ही कहा जाता है लैंड ऑफ किंग्स। ये आप लोग गेस भी कर सकते हो, जेके एस एस बी ये पूछ चुका है, ये हमने आपको सब पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अब बात करेंगे थोड़े से करंट अफेयर, अफेयर्स के क्वेश्चंस की भी। अभी हाल ही में सबसे पहला फ्लोटिंग एटीएम बनाया गया है डल लेक के ऊपर, ये किस बैंक ने लॉन्च किया है? ऐसे तो भी एक पोस्ट ऑफिस भी आया है। अब डल लेक आपसे पूछा जाए किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये है श्रीनगर में, ठीक है। डल लेक को आपको एक और चीज बता दूं, इसको ऐड किया गया है इको सेंसिटिव जोन में, क्योंकि यहाँ पे जो डल लेक है कह रहे हैं कि ये, अ, जो है कम होती जा रही है साइज में, तो ये आपको याद रखना है, सूख रही है, तो ये इसीलिए इको सेंसिटिव जोन में रखा गया है। अभी हाल ही में आप लोगों ने न्यूज़ सुनी थी वैष्णो देवी में जो फर्स्ट जनवरी को, अ, भगदड़ मची। लेकिन आपको एक और चीज़ यहाँ पे बता दूं, वैष्णो देवी श्राइन एकमात्र ऐसा श्राइन है जिसका खुद की डिजास्टर मैनेजमेंट फोर्स है, ये एकमात्र ऐसा श्राइन है जिसकी है, ठीक है। अभी तक बच-, बहुत सारे बच्चों के आंसर आ चुके हैं, तो इसका आंसर है State Bank of India. SBI ने भी हाल ही में लॉन्च किया है पहला फ्लोटिंग एटीएम, कहाँ पे? डल लेक के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, आ, बात करते हैं यहाँ पे अभी हाल ही में श्रीनगर को ऐड किया गया है यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में। ये मैंने आपको Current Events में सारा पढ़ाया है, जे एंड के के Current Events में भी मैंने आपको बताया है। श्रीनगर को हाल ही में ऐड किया गया है। अब आपको बताना है कि इन्हें किस कैटेगरी में ऐड किया गया है। जो यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क आती है उसमें श्रीनगर को ऐड किया गया है, ये सबको पता है। ये क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में अभी हाल ही में किस सिटी को किया गया है, तो श्रीनगर को किया गया है, लेकिन अंडर विच कैटेगरी। तो जो श्रीनगर को ऐड किया गया है उसे किया गया है क्राफ्ट फोक आर्ट की कैटेगरी के अंडर। लेकिन अब आपको दो से तीन इंपॉर्टेंट चीजें मैं यहाँ पे बता देता हूँ। क्या सिर्फ श्रीनगर ही इस, इस लिस्ट में एडेड है? तो नहीं, श्रीनगर से पहले, अ, अगर मैं बात करूं फिल्म कैटेगरी में मुंबई एडेड है यहाँ पे। म्यूजिक कैटेगरी की अगर मैं बात करूं तो चेन्नई और वारा-, वाराणसी भी यहाँ पे एडेड है। वाराणसी किसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है? वाराणसी कॉन्स्टिट्यूएंसी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर मैं आपको बताऊं फोक आर्ट में ही ऐड किया गया है जयपुर को, और जो गैस्ट्रोनॉमी है उसमें किया गया है हैदराबाद को। हैदराबाद किसकी कैपिटल है? हैदराबाद कैपिटल है तेलंगाना की। तेलंगाना न्यूज में क्यों था? क्योंकि तेलंगाना की एक साइट है रामप्पा टेम्पल।
रामप्पा टेम्पल को अभी हाल ही में थर्टी नाइन्थ यूनेस्को हेरिटेज साइट जो है वो डिक्लेयर किया गया है। थर्टी नाइन्थ किसकी? इंडिया की। क्या इंडिया में टोटल थर्टी नाइन साइट्स हैं? नहीं, इंडिया में टोटल साइट है फोर्टी। फोर्टीएथ किसको किया गया था? फोर्टीएथ ऐड किया गया था धोलावीरा को। धोलावीरा कहाँ पे है? धोलावीरा है गुजरात में। यहाँ तक I hope आपको सब चीजें क्लियर हुई होंगी। तो ये चीजें आपको याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Current Events मेरे को आप लोगों को जल्दी ही मैं सात आठ तारीख से वापस से वीकली करवाना शुरू कर दूंगा। ये सारी चीजें हम लोगों ने डिस्कस करी हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे। ये वापस से करंट इवेंट है। कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने टारगेट रखा है कि वो रेनोवेट करेगा मुगल गार्डन्स का, जो आपको श्रीनगर में देखने को मिलते हैं। अब ये क्यों किया गया है, जैसे मैं अभी आपको यूनेस्को की हेरिटेज साइट्स बता रहा था, वैसे ही कोशिश की जाएगी कि यूनेस्को की, क्या JAMMU कश्मीर से कोई ऐसी साइट है जो यूनेस्को की हेरिटेज साइट में एडेड है? तो इसका आंसर है नहीं। कोशिश की जाएगी कि इनको रेनोवेट करके वापस से ऐड किया जाए यूनेस्को हेरिटेज साइट में। तो किसको, किसने कहा है ये करने के लिए? तो ये कहा गया है जेएसडब्ल्यू फाउंडेशन के द्वारा। अब ऐसा क्यों है, यूनेस्को हेरिटेज साइट क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है? यूनेस्को हेरिटेज साइट इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने अभी आप लोगों को ये चीज़ें डिस्कस करी हैं। यहाँ पे अगर ये चीज़ें होती हैं, अगर आप यूनेस्को हेरिटेज साइट में जाते हो तो आप वर्ल्ड फेमस हो जाते हो, और अगर वर्ल्ड फेमस आप हो जाते हो तो उसमें क्या है, एक तो आपके जगह पे टूरिज्म काफ़ी ग्रो करता है जिससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है, इसीलिए यूनेस्को हेरिटेज साइट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मुगल गार्डन्स को रेनोवेट करने के लिए जेएसडब्ल्यू फाउंडेशन ने कहा है। इसी के साथ अगर मैं एक और चीज़ बताऊं, अब जीआई टैग भी आप लोगों ने सुना होगा, इस पर मैं आपको एक लेक्चर दूंगा जिसमें सारे जीआई टैग हम डिस्कस करेंगे। कश्मीर के सैफरॉन को जीआई टैग मिला है। किसको मिला है? सैफरॉन को। इसी वजह से सैफरॉन की जो वैल्यू है वो बढ़ गई है, प्राइजेस बढ़ चुके हैं। तो ये चीजें आपके सामने। अब किसकी बात की गई है? एक बात की गई है विलो बैट की, कि विलो बैट को भी मिले जो कश्मीर का है, बट अभी तक मिला नहीं है, याद रखना। और जो डोडा की गुच्छी है, गुच्छी यानी कि गुच्छी मशरूम्स जो हैं सबसे महंगी मानी जाती है, इसे भी अभी तक मिला नहीं है, ये भी याद रखना, लेकिन डिमांड की गई है। तो ये दो पॉइंट याद रखना, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। अब आ जाते हैं वापस थोड़ा सा History पे। मैंने आपसे कल पूछा था लास्ट मुस्लिम रूलर, अब आपसे पूछता हूँ फर्स्ट हिंदू रूलर कौन थे राजौरी के। अब यहाँ पे ये चीज का ध्यान रखना, एज पर राजतरंगिणी ऑफ कल्हान। अब ये चीज मैं स्पेसिफिकली मेंशन कर रहा हूँ, जेकेएसएसबी ये नहीं करेगी क्योंकि जेकेएसएसबी भी ये क्वेश्चन पूछ चुका है, हमारे पढ़ाने के बाद ये क्वेश्चन पेपर में आया था। कौन थे पहले? तो ये थे राजा पृथ्वी पॉल। ऐसे तो हम लोगों ने ये देखा था कि राजौरी का मेंशन महाभारत में भी हुआ है। महाभारत में जो पांचाल नरेश थे, जो उनकी बेटी द्रौपद, द्रौपदी थी, वो भी कहाँ से बिलोंग करते थे? राजौरी से करते थे। लेकिन एज पर राजतरंगिणी कल्हान की अगर पूछा जाए, पेपर में भी आएगा, तो आंसर किसको मार्क करना? राजा पृथ्वी पॉल को, ठीक है। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर।
अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा इजी है, पेपर में आप लोगों को ये क्वेश्चन भी देखने को मिला है। कौन सी ऐसी डिस्ट्रिक्ट है जिसे इस्लामाबाद के नाम से भी जाना जाता है? अब इसका आंसर बताइए जल्दी से क्या है, कौन सी ऐसी डिस्ट्रिक्ट है? क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर क्या है? तो इसका आंसर है आपका अनंतनाग। अनंतनाग की अगर मैं बात करूं, अनंतनाग को और क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है लैंड ऑफ काउंटलेस स्प्रिंग्स। अनंत का मतलब होता है जिसको काउंट नहीं किया जाए, और नाग का मतलब यानी कि आपका स्प्रिंग। तो ये भी चीज याद रखना एग्जाम में पूछी जा सकती है और ये क्वेश्चन भी पेपर में आया है। इसी के साथ साथ एक और क्वेश्चन हम लोग अनंतनाग से ही डिस्कस, डिस्कस करते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया कि अनंतनाग का पुराना नाम क्या है, वो है इस्लामाबाद, लेकिन एज सच कोई ऑफिशियल रिकॉर्ड नहीं है कि क्यों कहा जाता है क्यों नहीं। बट मुस्लिम रूल आने से पहले अनंतनाग को किस नाम से जाना जाता था, ये क्वेश्चन बताओ। अब ये क्वेश्चन आपको बताऊं दो तरीके से पूछा जा सकता है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो कश्मीर था वो मुस्लिम रूल आने से पहले कितने डिविजन्स में डिवाइड था। ये हम लोगों ने पढ़ा था। मान लीजिए अब यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा समझाऊं, मान लो ये आपका कश्मीर है। अब यहाँ पे जो नॉर्थ था वो था आपका कामराज, जो आपका साउथ जो सेंटर में था वो था आपका यम, यमराज, और जो साउथ में था वो था आपका मरास। अब ये तीन चीजें आप लोगों को मैंने बताई थी, दो भाई थे कामरान और ये पूरी आपको स्टोरी मैंने समझाई थी अनंतनाग में कि किस तरीके से हुआ था। ये कहा जाता है कि जो सेंटर था वो श्रीनगर बन गया, जो अनंतनाग आज की डेट में आप लोग देख रहे हैं वो क्या था, वो है आपका मरास। याद रखना ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैप से आपको एक चीज क्लियर हो जाती है, मैप देख लेना। तो अनंतनाग को पहले किस नाम से जाना जाता था, मराज के नाम से। पेपर में पूछा गया है कि कश्मीर कितने डिविजन्स में डिवाइडेड था, तो वो तीन में था, कमराज, यमराज और मराज। बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब हम थोड़ा JAMMU डिवीजन में आते हैं, कश्मीर डिवीजन से। सांबा जो प्रिंसिपली एस्टेब्लिश किया गया था 1400 में, किसके द्वारा, किसने किया था इसको, पहले ये बताओ। इसे इन्हें फाउंडर ऑफ सांबा भी, सांबा डिस्ट्रिक्ट भी कहा जाता है। सांबा किसने किया था ये, तो इसका आंसर है मलदेव। बहुत इंपॉर्टेंट है। ये थे कौन, ये बेटे थे किसके, आ, ये यंगर सन थे राय साधु के। राय साधु कहाँ से बिलोंग करते थे, राय साधु बिलोंग करते थे लखनपुर से। लखनपुर किस जगह पे आता है, लखनपुर आता है आपका कठुआ डिस्ट्रिक्ट में। तो ये चीज से कंफ्यूजन मत रखना। अगर पूछा जाए सांबा, सांबा को ही क्या कहा जाता है, सांबा को कहा जाता है सिटी ऑफ शीट्स। ये चीज याद रखना, सिटी ऑफ शीट्स इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे जो प्रिंटिंग है, ट्रेडिशनल प्रिंटिंग है, वो आज भी चलती है बेड शीट्स पे, तो इसीलिए। और साथ ही साथ सांबा फेमस है किसके लिए, 22 मंडीज के लिए। किसने शुरू की थी, सुचेत सिंह जी ने ये शुरू की थी। तो I hope यहाँ तक चीजें क्लियर हैं। अभी तक आप लोगों का आंसर सही आ रहे हैं। आज क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा मैंने मिक्स रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 1822 एडी में who made Raja of Bandralata and Samba. अब सांबा का क्वेश्चन है तो इसका आंसर बताइए जल्दी से, और मुझे बताना ये जो थे ये किसके यंगर भाई थे। मैंने अभी आपको बता दिया वैसे सुचेत सिंह जी ने ही क्या एस्टेब्लिश करा था वहां पे 22 मंडी जो थी वो, और सुचेत सिंह जो थे ये किसके भाई थे, ये ब्रदर थे, यंगर ब्रदर थे किसके, गुलाब सिंह जी के। गुलाब सिंह जी के जो पिता थे, जो मैंने कल आपको बताया था, जिनका नाम किशोर सिंह था I guess, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, इनके नाम पे टर्फ रखे गए हैं अखनूर फोर्ट के, उनके पिता के नाम पे, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अखनूर फोर्ट किस रिवर के किनारे पे है, तो वो चिनाब रिवर के किनारे पे है। ये पॉइंट याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपके साथ हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अलमदार कश्मीर के नाम से कौन फेमस था? अलमदार कश्मीर किसे कहा जाता था, ये बताइए जल्दी से। अब ये कहा जाता था शेख नूरुद्दीन को, जिसे, जिन्हें नुंद ऋषि भी कहा जाता है। अब आपको बताना ये किस जगह ज्यादातर जो हम लोगों ने, किस डिस्ट्रिक्ट में ही हम लोगों ने पढ़ा था, जो हम लोगों ने लेक्चर सीरीज पढ़ी थी, किस डिस्ट्रिक्ट में इनका जिक्र हुआ था, ये आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लेना इसको। अभी तक ये नहीं आया बट बहुत ज्यादा चांसेस हैं ये पेपर में पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पहली बार अहरबल फेस्टिवल जो है कंडक्ट किया गया है 25 नवंबर, अभी दो महीने पहले, डेढ़ एक महीना पहले आ, ये कंडक्ट करवाया गया है। ये किस डिस्ट्रिक्ट में कंडक्ट करवाया गया है? अहरबल एक बहुत इंपॉर्टेंट Tourist Destination है, कहाँ पे? कुलगाम में है ये, तो ये याद रखना। Current Events जो आपको मैंने बताए हैं यहाँ से ही निकलेंगे, तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट नोट डाउन कर लेना। 25 नवंबर को भी फेस्टिवल हुआ है अहरबल फेस्टिवल, तो ये आपका कंडक्ट करवाया गया है कुलगाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो आ जाओ एक नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ाया था आपको, पेपर में आया था उसके बाद, बट इंपॉर्टेंट है, वापस से रिपीट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। किसने कहा था कि पुंछ फेमस है अपने ग्राफिक्स को लेके, फाइन टी यानी कि मुस्लिम को लेके और गुड हॉर्सेस को लेके? किसके द्वारा ये चीज कही गई है? ये कही गई है हमारे चाइनीज ट्रेवलर जो थे, जो हर जगह सारा जे एंड के घूमे हैं, ह्यून सैंग, इनके द्वारा। और साथ ही साथ अब एक चीज आपको बताऊं, अगर आपसे पूछा जाए पहला रूलर कौन था, रूलर भी नहीं तो यहाँ पे किसने यहाँ पे इसको अपनी एज अ स्टेट एस्टेब्लिश किया था पुंछ को, तो ये किया गया था राजा नर के द्वारा। अब राजा, राजा नर जो खुद थे वो क्या थे, हॉर्स ट्रेडर थे ये, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। दोनों पॉइंट आपके यहाँ पे है। और जो पुंछ डिस्ट्रिक्ट है ये अभी तक की हमारी मोस्ट व्यूड लेक्चर गया है, इसको डेढ़ सवा लाख से ज्यादा लोगों ने अभी तक देख लिया है, 125 के से ज्यादा लोग इस लेक्चर को देख चुके हैं। तो यहाँ से पेपर में क्वेश्चंस अभी आने बाकी हैं। एक ये डिस्ट्रिक्ट है, एक बडगाम है, बडगाम से क्वेश्चन थोड़े से कम निकले हैं बट ये आएंगे जरूर, तो थोड़ा सा अच्छे से रिवाइज कर लेना।
क्वेश्चन नंबर शायद से यहाँ पे जो है रिपीट हो गया है, मैंने जल, जल्दबाजी में रिपीट कर दिया है। तो चलो इसका आंसर आप लोगों को मेरी तरफ से ग्रेस मार्किंग। क्वेश्चन नंबर 28 पे आते हैं। In 1596 which Mughal emperor made whom as ruler of Poonch. अब ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और ये पेपर में अभी तक नहीं आया, तो जो नहीं आए हैं वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, वो हो जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। 1596 में किस मुगल एम्परर ने किसे रूलर बनाया था पुंछ का? अब अगर आप लोगों ने History पढ़ी है, आप लोगों को पता है 1596 में कौन से एम्परर थे, तो आप इसको गेस भी कर सकते हैं, नहीं भी पता तो आप लोग इसको तब भी कर सकते हैं। यहाँ पे इसको किया गया था जहांगीर के द्वारा, सिराजुद्दीन को बनाया गया था रूलर किसका, पुंछ का। अब ऐसा क्या था, अब इतना भाईचारा आप लोग देखें क्यों था, तो देखो जो राजौरी में जब मुस्लिम रूल आया उसके बाद जब मुगल्स आए तो बेसिकली मुगल्स आप लोगों को पता है कश्मीर में काफी ज्यादा विजिट करते थे, जहांगीर तो कुछ ज्यादा ही, लेकिन इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने जो राजौरी पड़ता था दिल्ली से अगर हम बात करें तो इसको रखा था एज अ हॉल्टिंग स्टेशन। तो यहाँ पे इन्होंने हॉल्टिंग स्टेशन रखा था, बीच में रुकते थे, आराम करते थे, फिर कश्मीर के लिए रवाना होते थे। वैसे ही अगर आपसे पूछा जाए, ये तो आया मुगल का, अगर आपसे पूछा जाए जो JAMMU के डोगरा रूलर्स थे उन्होंने कौन सा रूट रखा था, उन्होंने रखा था इस साइड से, जो बीच में आपको क्या देखने को मिलता था, RAMBAN. तो इनके लिए हॉल्टिंग स्टेशन क्या था, इनके लिए था RAMBAN. तो ये चीजें थोड़ी आपको अब I hope आपको क्लियर हो चुकी होंगी क्योंकि हमने बहुत बार ये पढ़ी हैं। नेक्स्ट पे चलते हैं। 1850 में किसने, अब पुंछ पे क्वेश्चंस अभी तक कम आए हैं तो मैं यहाँ पे आपसे इसीलिए ज्यादा डिस्कस कर रहा हूँ। 1850 में किसने पुंछ को वो बनाया था बेसिकली, अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं, सेपरेट प्रिंसिपली स्टेट बना गया था, पुंछ स्टेट को जिसको बनाया गया था 1850 में। अब ये डेट भी आपको याद रखनी है। अब ये चीज हुई क्या है मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। देखो जब सिख रूल आया, यानी कि जब रंजीत सिंह का टाइम आया, तो जो पुंछ था वो किस में चला गया था, पुंछ चला गया था आपका खालसा दरबार में। खालसा दरबार जो आपका बेसिकली लाहौर का था, कब तक चला गया ये आपका 1819 में जब सिख रूल ने किया रंजीत सिंह के टाइम पे, तो ये चला गया आपका खालसा दरबार की तरफ। ठीक है, यहां तक I hope सबको क्लियर हुआ होगा। लेकिन 1850 में क्या हुआ, 1850 में जो उस समय खालसा दरबार के पीएम थे, क्या नाम था उनका, उनका नाम था राजा ध्यान सिंह। इनके जो बेटे थे राजा मोती सिंह, इन्होंने क्या किया, इन्होंने पुंछ को एक सेपरेट स्टेट यानी कि खालसा दरबार से अलग एक सेपरेट प्रिंसिपल स्टेट, यानी कि इन्होंने कहा अब ये अलग राज्य होगा। और इसी के साथ क्या शुरुआत हुई यहाँ पे डोगरा रूल की।
ठीक है, ये I hope आपको अब क्लियर हो गया होगा। 1850 में हुआ था, तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। राजा मोती सिंह ने इसको किया था अलग से सेटअप पुंछ स्टेट को। आ, तो इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन, अटल सेतु जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट में है? और लास्ट क्वेश्चन आपका होता है होमवर्क। आप लोग इसको कमेंट बॉक्स में लिखें। कल मैं आप लोगों के लिए 45, अ, 15 क्वेश्चंस और लेके आऊंगा, तो उसमें मैं इसका आंसर आप लोगों को बताऊंगा। ऐसे करते करते देखो मैं आपका ना सारा लेक्चर, जो जितने भी 20 लेक्चर्स पढ़े हैं 10 से 15 मिनट के लेक्चर में, सारा रिवाइज करवाने की कोशिश करता हूँ। और मुझे पता है कि इसमें से 4 से 5 क्वेश्चन एज it is आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। और, अ, जो भी आप लोगों के लेक्चर्स अभी तक पेंडिंग है Current Events के, वो मैं बहुत जल्द बना दूंगा। मैक्सिमम काम मैंने कर दिया है, बस अपलोड करने हैं उनको। तो जो लोग इस चैनल पे पहली बार हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार हमें दे रहे हैं, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए आपको बता दूं, आज बहुत बारिश है, बहुत सर्दी है JAMMU में, फिर भी ये लेक्चर्स मैं बना रहा हूँ। पूरा अभी भीगा हुआ था, फिर भी मैंने पहले लेक्चर बनाया ताकि आप लोगों को मिल जाए। तो चलो ऑल the best, मेहनत करते चलो, पढ़ते चलो, आप लोगों की सिलेक्शन होगी तो उससे हम लोगों को बहुत खुशी होगी और इसी मोटिव से हम लोग ये चीज़ें करते आ रहे हैं। तो चलो bye bye, take care, have a nice day. अगर आप लोगों ने हमारी ऐप डाउनलोड नहीं करी है, इसको डाउनलोड करके प्लीज़ 5 स्टार दे के हमें थोड़ा सा और मोटिवेट करें ताकि हम लोग आप लोगों के लिए इसी तरीके से चीज़ें लेके आते रहें। और अगर आप लोग JKPSI की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे अभी तक 35-40 लेक्चर्स के अराउंड अराउंड मिल चुके होंगे। अब सारे हम डेली बेसिस पे अपलोड कर रहे हैं। तो bye bye, take care, all the best, मिलते हैं बहुत जल्द। और अगर आप लोग जैसे जूनियर असिस्टेंट और FA के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, इस टाइम पे अब आपको मॉक टेस्ट देना शुरू कर देने चाहिए ऑलीबोर्ड की ऐप पे, ताकि आपको एक आइडिया हो कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो। तो ठीक है, have a nice day, मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए इजाजत दीजिए, गुड नाइट।